बात कान खोल के सुन लो, हिंदू ने पूरी सेक्युलरिज्म का बोझ अब उठाना बंद कर दिया।
बुलडोजर कार्रवाई से कहा जा सकता है, ठीक उत्तर प्रदेश की तर्ज पर जिस तरह से उत्तर प्रदेश की सरकार काम करती है, ठीक उसी तरह पर एकनाथ शिंदे की सरकार भी यहाँ पर जो है वो काम करती हुई दिख रही है।
इनके ऊपर अब सख्तियां आनी ही आनी है।
और फिर मैं कहता हूं, इसी हाउस में कह रहा हूं,
Ayodhya is the birth place of Ram, ठीक है।
इस माफिया को मिट्टी में मिला देंगे। सरकार के लिए
भारत की सेक्युलरिज्म तब खतरे में नहीं पड़ी थी जब वहां पे मंदिर टूट के मस्जिद बना था। और
और वहां पर एक मंदिर था, उससे पहले जब मुगल एम्पायर आया था उससे पहले वहां पर एक मंदिर था। जब हम लोगों ने, आपने भी पाकिस्तानी बुक्स में भी लिखा हुआ है।
ਕਿਹੜੀ ਜੰਗ ਜਿੱਤੀ ਹੈ ਵੀ ਜ਼ਰਾ ਦੱਸ ਅੱਜ ਦੱਸਣਾ ਜੰਗ ਕਿਹੜੀ ਜਿੱਤੀ ਹੈ? 65 ਦੀ ਜੰਗ ਤੁਸੀਂ ਬੱਕਰੀ ਹੋ ਕੇ ਨੱਠੇ ਹੋ।
जैसा कि आपको पता है, जिस मुल्क में जाते हैं उस मुल्क के रूल्स और लॉज और कस्टम्स और लोकल किसी चीज़ की इज्जत नहीं करते।
पैंसठ की जंग आप बकरी आ, आपने पंगा लिया था उनके साथ, ठीक है। उन्होंने लाहौर का बॉर्डर खोला, आपकी फौजें फड़ुम करके वापस आई।
ये वो जज्बा है जिसकी वजह से आज ये कौम इतनी पुरअज़्म है, इतनी यकजा है।
गूगल अगर आप करें तो साठ हजार के करीब मंदिर जो थे इन फॉरेन इन्वेडर्स ने आके यहाँ पे तोड़ के मस्जिदें बनाई, जो कुछ भी किया।
इतने सालों से किसी ने, आपने कौन से ऐसे देश में देखा है? मैं आपको अभी और एक्सपोज करूंगा बंदों को जिन्होंने शादियाने बजाए हैं, जिन्होंने सेलिब्रेट कराए जब हाया सोफिया को मस्जिद बना दिया।
और इसी से पता चलता है कि ये जिधर भी जाते हैं, देखना बचपन से इनको बचपन से सिखाया जाता है कि हमने गोरों के लॉज रूल्स, हमने इनकी इज्जत नहीं करनी। तभी यही बच्चे बड़े होते हैं और वही उन्हीं मुल्कों के लॉज और रूल्स की इज्जत नहीं करते, इसी वजह से जेलों में जाते हैं। यहाँ पे अब हिंदू बच्चे भी हैं, यहाँ पे सिख बच्चे भी हैं, यहाँ पे क्रिश्चियन बच्चे भी हैं, I am sure वहां पे चाइनीज बच्चे भी होंगे। किसी ने नहीं शोर मचाया कि हमने भी ये करना है जी, हमने अपना झंडा, कम्युनिज्म का झंडा लहराना है, या हमने वहां पे कुछ करना, कोई कुछ नहीं कहता। एक ही कौम है, हर जगह पे यही लोग हैं। इतनी इनके अंदर, इतनी इनके अंदर बू घुसी हुई है। फिर it comes from their religious ideology, अपने मजहब की वजह से आती है। लेकिन जैसे मैंने आपको बताया कि अब इनकी ये बदमाशी जो है वो अब खत्म हो रही है, अब इतनी आगे ये चल नहीं सकती। ये जितनी देर ये पंगा करते रहेंगे, जितनी देर ये बदमाशियां करते रहेंगे, उतना ही जो गोरे हैं अभी तक तो वो मल्टी कल्चरलिज्म के नाम पे नहीं नहीं सारे प्यारे लोग, चलो कोई बात नहीं, मिलजुल के रहते हैं सारे, वो जो उनको उनकी जो लेफ्ट ने जो उनका दिमाग खराब किया हुआ था वो अभी तक तो गोरे उसके अंदर मुब्तला थे। लेकिन अब ऐसा तो होना ही था, क्योंकि जब ये जितना पूतरे जाते हैं, वो पंजाबी जगह पूतर गया है, तो ये मुस्लिम उम्मा जो है ये उतनी पूतरी भी है। इन्होंने पहले डराया उनको, ये प्रो हमास जो इन्होंने प्रोटेस्ट वगैरह किए हैं, बहुत सारे लोग डर गए हैं। आप देख लें पूरी दुनिया में राइट, पूरे यूरोप में राइट विंग की वेव आई हुई है और ये वेव जो है ये बढ़ती चली जाएगी। उसकी वजह सिर्फ यही है कि मोमनों के कारनामे ऐसे हैं, मोमनों की हरकतें ऐसी हैं। अब देखो स्कूलों में अभी कुछ हफ्ता पहले स्कूल बंद करवा दिया, अब ये पूरे पूरे ब्रिटेन की नेशनल news बनी हुई है, हर जगह पर वो फटा चल रहा है। तो ये बाज नहीं आएंगे और इनके ऊपर अब सख्तियां आनी ही आनी है। मुझे नहीं पता ये कैसे पॉसिबल होंगी, लेकिन रेडिकल लॉज उनको लाने पड़ेंगे जो एक्सट्रीमिज्म करेंगे। जाहिर बात है ये बड़े चालाक हैं, मोस्टली ये पाकिस्तानी है वहाँ पे ब्रिटेन में, तो जब उनको देखा जाएगा अगर उनकी सिटीजनशिप कैंसिल भी करनी होगी तो उनकी पाकिस्तान की सिटीजनशिप उनको पाकिस्तान लेगा या नहीं लेगा, हु नो।
डॉन जो पाकिस्तान का अखबार है, मेन अंग्रेजी अखबार, अब पाकिस्तान में अंग्रेजी अखबार क्यों है, डिफाइज इमेजिनेशन, बट ठीक है, है उनका। तो भाई डॉन ये कहता है कि फॉरेन ऑफिस ऑफ पाकिस्तान ने बड़ा कंडेम करा। ये ट्वीट है, देखिए फॉरेन ऑफिस का, ये ट्वीट देखिए यहां पे, ये फॉरेन ऑफिस ने कंडेम करा है और फॉरेन ऑफिस ने बोला है कि भाई ये हम नहीं मानते राम मंदिर को, तुम नहीं मानते राम मंदिर को, वो हिंदुओं के लिए बेवकूफ हैं, तुम्हारे मानने ना मानने से क्या होता है, ठीक है, मान लेते ठीक रहता, नहीं मानते कोई बात नहीं। अच्छा, temple will remain a blot on the face of India's democracy for times to come. ये जो मंदिर है ये भारत के लोकतांत्रिक चेहरे पे धब्बा रहेगा सदियों सदियों तक, टाइम्स टू कम, बहुत समय तक। सबसे पहले तो मैं पाकिस्तानियों को, इनको मारना पीटना थोड़ा सा आसान होता है दोस्तों, तो इसलिए ना इनको पहले थपड़ा देते हैं हम, ठीक है, इनके चेहरे पे एक चप्पल मारते हैं पाकिस्तानियों की, अपने औकात में आ जाएं। फेस ऑफ इंडियन डेमोक्रेसी, 428 मंदिर थे जिसमें से 408 तोड़ दिए तुम लोगों ने, किसी ने कुछ करा नहीं। जड़ांवाला में तुम लोगों ने दर्जनों ईसाइयों के चर्च फूंक दिए, किसी ने कुछ बोला नहीं। हमारा एक मंदिर जो पहले मंदिर था जिसको बाबर के एक बंदे ने तोड़ के उसके ऊपर मस्जिद बनाया, उसके ऊपर मंदिर, तो तुम्हें मौत आ गई, तुम्हें मौत आ गई। तुम इंडियन डेमोक्रेसी की बात करते हो, डेमोक्रेसी की स्पेलिंग आती है जाहिलों तुम्हें। दोस्तों जब पाकिस्तान डेमोक्रेसी की बात करता है ना तो ऐसा लगता है कि जैसे किसी सुअर को टाई पहना दी हो। डेमोक्रेसी, मिलिट्री डिक्टेटर आता है, तुम्हारे मुंह पे थूक के चला जाता है, तुम्हारे कॉन्स्टिट्यूशन को, तुम्हारे आइन को फाड़ के डस्टबिन में डाल देता है, तुम लोग बकरी की तरह में आते हो वहां पे। इस कौम में दो टके की गैरत नहीं है, इस कौम में इतनी इज्जत नहीं है, इतनी गैरत नहीं है कि डिक्टेटर के सामने खड़े होकर यह बोल दे कि तू ऐवान सदर में क्या कर रहा है, तू जा, तेरा काम सरहद पे है या फिर तेरा काम बैरक में है। ये हमें डेमोक्रेसी का पाठ पढ़ाएंगे। डेमोक्रेसी, सत्तावन मुस्लिम देश हैं, किसी में एक में डेमोक्रेसी हो तो नाम बता देना, फिर गौरव आर्या तुमसे अगला बहस कर लेगा। कौन सा बताओ तुम, किसको, पाकिस्तान को तुम डेमोक्रेसी कहते हो या बांग्लादेश को डेमोक्रेसी? डेमोक्रेसी कहते किसको बताओ ना जरा। कौन सा ऐसा देश है जहां पे शेख नहीं है, जहां पे अमीर नहीं है, जहां पे मिलिट्री डिक्टेटर नहीं है, जहां पे हाइब्रिड कोट अनकोट डेमोक्रेसी नहीं है, बताओ ना जरा। अब तुमसे हमें सर्टिफिकेट लेना पड़ेगा पाकिस्तानियों से, है भाई।
अब देखिए बीबीसी कहता है कि अयोध्या राम मंदिर, India PM Modi inaugurates Hindu temple on razed Babri mosque site. कोई गलत नहीं है, हाँ बाबरी मस्जिद वहां पे टूटा था, बाबरी मस्जिद था वहां पे और बाबरी मस्जिद को तोड़ा गया क्योंकि पहले वहां पे रामलला का मंदिर था। यार एक बात बताओ, सारे धर्मों के एक एक ऐसे स्थान होते हैं जो वो मतलब वहां पे जाते हैं, वहां पे माथा टेकते हैं, वहां पे अपनी पूजा इबादत करते हैं, जो इनको करना है प्रेयर करते हैं। हमने तो कभी किसी को नहीं बोला यार, हमने आज तक किसी को नहीं बोला। हमने सिर्फ एक बात ये बोली कि जो हमारा है वो हमें दे दो, उसमें मौत आ गई लोगों को। इंडिया की डेमो, एक बार कान खोल के सुन लो यार, चाहे तुम पाकिस्तानी हो, चाहे तुम गोरे हो, तुम काले हो, तुम नीले हो, पीले हो, एक बात कान खोल के सुन लो। हिंदू ने पूरी सेक्युलरिज्म का बोझ अब उठाना बंद कर दिया। अब बराबर बराबर उठाओ तो उठाओ, ठीक है। अब हम लोग नहीं उठा रहे, मैं तो कम से कम नहीं उठा रहा यार। मैं सबकी इज्जत करता हूं, सारे रिलीजन्स की इज्जत करता हूं, मेरे दोस्त भाई हर एक रिलीजन में है, पर यह नहीं हो सकता कि आप जानबूझ के हमारे सर पे ठीकरा फोड़ें और हमारी जिम्मेदारी हो जाए। हर चीज में हमारी जिम्मेदारी हंड्रेड परसेंट, बाकी कोई करे ना करे, बाकी कोई कुछ भी बोले, ठीक है। टीवी शो पे एक आदमी बकवास करते चला जा रहा है, करते चला जा रहा है, करते चले जा रहा है, करते चले जा रहा है, वो सेक्युलर है। नुपुर शर्मा ने जवाब दे दिया तो सारे के सारे ऐसे जैसे ततैया पड़ती है एक बंदे के पीछे पड़ गए। क्यों बुरा लगा? दस और नुपुर शर्मा खड़ी होंगी तब क्या करोगे? हजार लाख और खड़ी होंगी तब क्या करोगे? किस किस का मुंह रोकोगे? वहां पे प्रभु श्री राम पैदा हुए थे, ये हिंदुओं की मान्यता है कि श्री अयोध्या में प्रभु श्री राम का उसी स्थान पर जन्म हुआ था। अब पाकिस्तान से लोग ट्वीट कर रहे हैं कि क्या प्रूफ है तुम्हारे पास, तुमसे मांगू प्रूफ? मैंने कभी मांगा मक्का के बारे में प्रूफ कि वहां पे क्या हुआ था? बताओ क्या प्रूफ है? है कोई? न, मुझे लाओ, लाओ, मुझे लाओ जरा सर्टिफिकेट लाओ जरा म्यूनिसिपैलिटी का, मुझे वीडियो दिखाओ, मैं भी प्रूफ मांग, जब मैं प्रूफ मांगूंगा फिर तुम सर तन से जुदा, सर तन से जुदा, यो बेबी सर, फिर तुम रैप म्यूजिक करना शुरू कर दोगे।